Hello everyone, welcome to our YouTube channel ITI education. आप सभी के लिए अच्छी खबर निकल कर आ रही है सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट की ओर से। फाइनली यहाँ पे फुल नोटिफिकेशन आउट हो गया है। मैंने कुछ दिनों पहले मैं आप लोग को अपडेट दिया था, यहाँ पे टेक्नीशियन ग्रेड वन की रिक्रूटमेंट निकाली गई है ITI होल्डर्स के लिए। तो मैंने आप सभी को इन्फॉर्म किया था और मैंने बोला भी था कि फुल नोटिफिकेशन आने पे सारा डिटेल बताऊंगा गाइस। तो फाइनली विभाग की ओर से फुल नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है, सिलेबस भी जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, मैं आप सभी को सारा डिटेल बताऊंगा गाइस। जितने भी मैं पीडीएफ दिखा रहा हूँ और इसका फॉर्म ऑनलाइन आवेदन करने के लिए या पीडीएफ डाउनलोड करने के लिए आप सभी W W dot I T education dot com website visit कर लीजिएगा। स्पेशल वेबसाइट ITI होल्डर्स के लिए है, वहाँ से आप सभी नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर पाएंगे और ऑनलाइन आवेदन कर पाएंगे। साथ ही साथ सभी से रिक्वेस्ट है जो चैनल पर पहली बार आएंगे सब्सक्राइब करके बेल आइकन कॉल कर दीजिएगा। Telegram से नहीं जुड़े हैं तो जुड़ सकते हैं गाइस। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो ये जो डिपार्टमेंट है सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट यानी कि केंद्रीय विद्युत अनुसंधान संस्थान, ये विद्युत मंत्रालय भारत सरकार के अंतर्गत आता है गाइस डिपार्टमेंट। अगर आप लोग का इसमें जॉब लगता है तो आप लोग गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की एम्प्लॉय कहलाएंगे गाइस। बहुत ही बेहतरीन डिपार्टमेंट है, आप लोग इसमें जरूर फॉर्म फिलअप कीजिएगा। तो यहाँ पे अलग अलग क्वालिफिकेशन पे अलग अलग पोस्ट है। तो यहाँ पे ITI होल्डर्स के लिए सीरियल नंबर तीन पे जो देख रहे होंगे, यहाँ पे टेक्नीशियन ग्रेड वन, यहाँ पे ये वाला पोस्ट है। टोटल यहाँ पे नंबर ऑफ पोस्ट की बात करूँ तो चौबीस पोस्ट है, जिसमें से अनरिजर्व कैटेगरी में आठ है, ओबीसी नॉन क्रीमी लेयर में चौदह पोस्ट है और ईडब्ल्यूएस में दो पोस्ट है गाइस। यहाँ पे टोटल चौबीस पोस्ट है। ये है ITI होल्डर्स के लिए यानी कि टेक्नीशियन ग्रेड वन का। यहाँ पे मैं आप सभी को बताऊँ क्वालिफिकेशन क्या मांगा गया है। तो आप लोग का ITI पास रहना चाहिए। यहाँ पे देख सकते हैं ITI trade certificate in electrical, यानी कि इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में आप लोग का ITI सर्टिफिकेट रहना चाहिए। कोई भी एक्सपीरियंस का रिक्वायरमेंट नहीं है, फ्रेशर है, आप लोग अप्लाई कर पाएंगे। बहुत ही बेहतरीन मौका मिला है। और देखिए इससे पहले जो भी रिक्रूटमेंट आया था उसमें भी इलेक्ट्रीशियन ट्रेड को ही लिया गया था और इस बार भी इलेक्ट्रीशियन ट्रेड को ही लिया जाएगा। लेकिन इससे पहले जब वैकेंसी आता था एक दो साल पहले की बात बताऊँ तो वहाँ पे एक्सपीरियंस का भी रिक्वायरमेंट रहता था, लेकिन उस उस टाइम पे सैलरी ज़्यादा रहता था। लेकिन अभी क्या है कि फ्रेशर वाले अप्लाई करेंगे। जो कैंडिडेट का ITI है, दसवीं के बाद में आप लोग ने ITI पास किए हैं इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, आप लोग यहाँ पे अप्लाई कर पाएंगे, कोई भी एक्सपीरियंस का जरूरत नहीं है। पोस्ट का नेम रहेगा टेक्नीशियन ग्रेड वन। यहाँ पे एज लिमिट की बात करो तो मैक्सिमम अट्ठाईस साल है, अठारह से अट्ठाईस साल, मिनिमम अठारह और मैक्सिमम अट्ठाईस साल है। और एज में जो छूट मिलेगा एज पर जो गवर्नमेंट का नियम है उनके अनुसार सभी को छूट मिल जाएगा गाइस। तो यहाँ पे क्वालिफिकेशन मैंने आप लोगों को बता ही दिया हूँ। अदर ट्रेड को मौका नहीं दिया गया है, ओनली फॉर इलेक्ट्रीशियन। जो कैंडिडेट के पास में ITI है इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में, वो कैंडिडेट यहाँ पे फॉर्म फिलअप करेंगे। तो यहाँ पे सैलरी भी ठीक ठाक है, लेवल टू का सैलरी मिलेगा उन्नीस हज़ार नौ सौ से तिरसठ हज़ार दो सौ। यहाँ पे सिलेक्शन प्रोसेस की बात करूँ तो आप लोग का सीबीटी एग्जामिनेशन होगा, कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, देन उसके बाद आप लोग का ट्रेड टेस्ट होगा। ट्रेड टेस्ट आप लोग का क्वालिफाइंग नेचर का होगा। मैं आप लोग को सिलेबस ही बता दूंगा कितना कितना क्वेश्चन कहाँ कहाँ से आएगा, तो आप लोग को वेट कीजिएगा, उसका अलग से पीडीएफ रिलीज़ किया गया। और बाकी इस नोटिफिकेशन में जो भी अभी इंपॉर्टेंट डिटेल मैं वो बता देता हूँ। और आप लोग का यहाँ पे प्रोविजन जो रहेगा वो दो साल का रहेगा। उसके बाद आप लोग का आप लोग का जॉब जो रहेगा वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के अंदर आप लोग का यहाँ पे जॉब रहने वाली है गाइस। तो ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर पाएंगे, परमानेंट जॉब है, रेगुलर जॉब है और ये फॉर्म ऑनलाइन आवेदन करना है। उसके बाद यहाँ पे आप लोग को ऑल ओवर इंडिया में कहीं पे भी पोस्टिंग आप सभी को मिल सकता है।
यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी और एग्ज़ाम सिटी के बारे में भी मैं आप लोग को बता देता हूँ और डेट भी बता देता हूँ। तो पहले यहाँ पे एप्लीकेशन फ़ी के बारे में जान लीजिए। जो कैंडिडेट टेक्नीशियन ग्रेड वन के लिए अप्लाई करेंगे उनको पाँच सौ रुपया देना होगा फीस, और एस सी यानी कि unreserved E W S O B C category को यहाँ पे पाँच सौ रुपया, और जो candidate S C S T P W B D ex serviceman women है इनको यहाँ पे कोई भी फीस पेमेंट नहीं करना है। तो यहाँ पे फीस आप लोग देख सकते हैं पाँच सौ रुपया रखा गया है, unreserved E W S O B C category के लिए पाँच सौ रुपया यहाँ पे फीस है। तो यहाँ पे देखिए आप लोग का यहाँ पे जो फॉर्म ये हो गया है ये आज से ओपन हो गया है, यानी कि 25 मार्च से आप लोग फॉर्म फिलअप कर पाएंगे। लास्ट डेट है इसका 14 अप्रैल, और आप लोग का जो एग्जाम डेट होगा यहाँ पे कंप्यूटर बेस्ड वो होगा 23 अप्रैल तक। आप लोग यहाँ पे 23 अप्रैल को आप लोग का एग्जाम होगा, और जो आप लोग का स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट होगा ये 15 मई 2023 को आप लोग का यहाँ पे होगा। तो यहाँ पे टेंटेटिव डेट बता दिया गया है, यानी कि सीबीटी एग्जामिनेशन 23 अप्रैल और आप लोग का स्किल टेस्ट या ट्रेड टेस्ट 15 मई 2023, और लास्ट डेट है फॉर्म भरने का 14 अप्रैल 2023। तो और यहाँ पे बात करूँ एग्जाम सिटी की, एग्जाम सिटी कहाँ पे बनाया गया है तो आप लोग को चूज करना होगा फॉर्म फिलअप करने वक्त। तो एग्जाम सिटी बनाया गया है दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, बेंगलोर, नागपुर, धनबाद, पटना, हैदराबाद, भोपाल, चेन्नई। यह है एग्जाम सिटी बनाया गया है। आप सभी फॉर्म फिलअप कीजिएगा तो उसमें एग्जाम सिटी आप लोगों को सिलेक्ट करना होगा। तो गाइज ये तो फुल नोटिफिकेशन था, इसमें जो डिटेल था मैं बता दिया हूँ। और मैं आप लोगों को सिलेबस बता देता हूँ क्या सिलेबस रखा गया है टेक्नीशियन ग्रेड वन पोस्ट के लिए। तो गाइज ये है ऑफिशियल सिलेबस जो CPRI यानी कि सेंट्रल पावर रिसर्च इंस्टीट्यूट की ओर से रिलीज़ किया गया है। तो देखिए यहाँ पे आप लोग का डेट देख सकते हैं, 25 मार्च का डेट मेंशन है। और यहाँ पे आप लोग का जो एग्ज़ाम होगा वो होगा 90 मिनट का होगा, यानी कि डेढ़ घंटा का समय मिलेगा। और ये आप लोग का सीबीटी एग्जामिनेशन होगा, कंप्यूटर बेस्ड एमसीक्यू टेस्ट होगा। तो यहाँ पे मैं जो पोस्ट था IT वालों के लिए टेक्नीशियन ग्रेड वन का, तो यहाँ पे टोटल 100 क्वेश्चन आएगा, 100 मार्क का, जिसमें देखिएगा जनरल इंटेलिजेंस एवं रीजनिंग से 15 क्वेश्चन 15 मार्क, जनरल अवेयरनेस 15 क्वेश्चन 15 मार्क, उसके बाद क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड 15 क्वेश्चन 15 मार्क्स का आएगा, इंग्लिश लैंग्वेज और कंप्रीहेंशन 15 क्वेश्चन 15 मार्क्स का, और ITI जो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड है, इलेक्ट्रिकल बोलिए या इलेक्ट्रीशियन बोलिए, सभी चीज़ सेम ही होता है। वो आप लोग का जो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड थ्योरी से जो ऑब्जेक्टिव प्रश्न होगा वो 40 क्वेश्चन 40 मार्क्स का आएगा। तो ये आप सभी का एग्जाम पैटर्न रहने वाला है। यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग भी है, negative marking one by fourth है, यानी कि जीरो पॉइंट टू फाइव आप लोग का यहाँ पे नेगेटिव है और सही उत्तर के लिए एक मार्क्स मिलेगा। तो गाइज आप सभी के लिए यही अपडेट था। बाद बाकी आप लोग I T education website visit कर लीजिए, वहाँ से आप लोग फॉर्म आवेदन कर पाएंगे। और जो कैंडिडेट Telegram से नहीं जुड़े हैं जुड़ जाइएगा, चैनल पर पहली बार आएंगे सब्सक्राइब करने के बेल आइकन कॉल कर दीजिएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।